हांसी एक ऐतिहासिक नगरी है और मेरे पीछे जो गेट है ये बरसी गेट है। मुगल सल्तनत ने देश में पांच गेट बनवाए थे, उसमें से बरसी गेट फिलहाल अस्तित्व में है, बाकी चार गेट अस्तित्व में नहीं है। ये तो बात हो गई मुगल सल्तनत की, लेकिन चूंकि अब हरियाणा में चुनाव है, हांसी के लोग किसको सत्ता में बैठाना चाहते हैं, हांसी की समस्याएं क्या हैं, समाधान कौन कर सकता है, कौन उनका पसंद का उम्मीदवार है, ये जानने के लिए हम हांसी हलका पहुंचे हैं। जानते हैं हलके की हकीकत और मिलते हैं हलके के लोगों से। लगातार हांसी हलके में चल रहे हैं हम और लोगों से मिल रहे हैं, जान रहे हैं हलके की हकीकत। कुछ और लोग उनसे जानते हैं कि हांसी हलके में क्या जोर है, कौन आगे कौन पीछे। अ, हांसी हलके से हैं आप लोग और क्या लगता है कि अ, चुनावी मैदान में कौन आगे है कौन पीछे है?
भारतीय जनता पार्टी आगे जी।
कोई खास वजह है इसकी?
भारतीय जनता पार्टी ने समाज के बहुत काम किए हैं, समाज की हितैषी है, बिना खर्ची पर्ची नौकरी काम किए हैं, गांवों में बहुत ज़्यादा विकास किए हैं।
पार्टी ही है कि जो आपके उम्मीदवार हैं उनको भी आप लोग देख रहे हैं?
पार्टी भी अच्छी है, बहुत अच्छी है, और उम्मीदवार भी हमारे बहुत अच्छे ईमानदार आदमी है, हर समाज के लिए काम करते हैं।
आप भी हांसी से हैं?
हाँ जी सर।
क्या लगता है चुनावी का रंग किस तरफ जा रहा है?
bjp.
क्यों ऐसा?
ऐसा सर, खेत खेतों की गलियां भी पक्की बनवा दी और गांव में पानी के बहुत ज़्यादा विकास हैं, कई कच्चे गरीबों के कच्चे मकान, राशन कार्ड और अपना ये रात को 12 बजे भी आके मिलते सर। मैंने एक बार प्रॉब्लम हो गई थी भयाना साहब के, मैं रात में 12 बजे आके मेरे साथ चल के थाने मेरा काम करवा रहा सर, इसलिए हम bjp के कायल हैं और भयाना साहब के कायल हैं।
आप हांसी हलके से हैं आप लोग सारे, तो क्या आपको लगता है कि किस तरह के उम्मीदवार को आप इस बार चुनने जा रहे हैं?
नो भाई साहब, राम राम। रामचंद्रपुरा गिराई से हम कल भी साथ में थे, मंत्री जी यहाँ गए, ये नरेश यादव भी था, सब तो
क्या लग रहा है उम्मीदवार कैसा होना चाहिए आपका?
उम्मीदवार तो जी बढ़िया है, भयाना वर्गा तो हमारा हाथ से मिल जाने हम तो कहीं हम सारे उसके एमपी साहब के भी गला हंडे पहले bjp वाले गला है, तो इस वर्ग के आदमी नहीं मिलना सी विनोद भयाने वर्गा। और तो पहली बात तो यह हमारे गांव में फड़ा कर दी गिराए हाँ, <clears throat> गिराए तो ड्रेनों ड्रेन बनाई पहले तो, फिर उनके सब पुल है। अच्छा फिर गलियां खराब हो रही थी, साढ़े तीस करोड़ किराए को दे दिए, स्पेशल किराए को कर जाके मेरा पढ़ ली पे मंडी बना दी, कौन सेंटर बनेगा जाके देख लो। और ये भी काम चालू है गलियां का फिलहाल।
कौन सी विधानसभा है आप?
हांसी विधानसभा।
हांसी से हैं आप लोग और वोटिंग का समय आने वाला है, कुछ सोचा है कैसा उम्मीदवार होना चाहिए, क्या आ, किस तरह की आ, खूबियां उम्मीदवार में होनी चाहिए?
राजकुमार पहल। विनोद भयाना जैसे अनुभवी उम्मीदवार को हम विजयी बनाएंगे, जिन्होंने हर गांव में समान विकास के लिए पैसा दिया, हर खेतों की गलियों को पक्का करवाया, रास्तों को और ये बहुत अच्छा अनुभवी है और आने वाली केंद्र में भी सरकार और प्रदेश में भी सरकार bjp की बनने वाली।
इससे असर पड़ता है कि सेंटर और स्टेट में एक सरकार है को, तो क्या असर आपको लगता है, क्या फायदा होता है इससे?
बिल्कुल असर होता है। सेंटर में सरकार है तो सरकार सेंटर का जो बजट है वो हरियाणा प्रदेश में सरकार बनेगी तो ज़्यादा देगा और ज़्यादा पैसे देगा तो विधायक अपने हल्के में ज़्यादा लगाएगा। और अमीर चंद मक्कड़ का जो पोता है, इसके दादा ने जाट धर्मशाला पर सटे लेकर के जाट धर्मशाला को नहीं बनने दे रहा था और ये तो पीके चौधरी ने आकर के इसको बनवा दिया। आज किस मुंह के लिए वोट मांग रहे हैं ये, इन्होंने तो अड़चने पैदा करी।
हरियाणा की बात करें, हरियाणा में कांग्रेस का भी राज रहा, इनेलो भी रही, bjp भी रही, सबकी तुलना कैसे करते हैं आप?
तुलना हम bjp की सबसे बढ़िया करते हैं। उन्नीस सौ सतासी से हम bjp के वर्कर हैं और हमारा काम इब की बार बना है। सोलह बच्चे तो हमारे एसआई लगे, मेरे मेरे रिश्तेदार मेरे घर के लगे हैं तीन एसआई, और बारह बच्चे लगे हैं हमारे डी ग्रुप में, बगैर पैसे बगैर रिश्वत है। और हम तो पार्टी के साथ हैं, पार्टी के साथ रहेंगे आखिरी सांस तक।
बिना पर्ची खर्ची की बात bjp कहती आ रही है, आप लोगों को लगता है कि ऐसा हुआ है?
सर्वप्रथम मैं आपके सूर्या समाचार के दर्शकों को मेरा नमस्कार। आपने बहुत अच्छा सवाल किया। देखिए, निश्चित तौर पर हरियाणा में तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की हवा बह रही है और अब पिछले जब से चुनाव प्रचार ने गति पकड़ी है, तीन चार कारण ऐसे हैं जो निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी को उन्होंने अब मजबूत किया है और एक बहुत बड़े बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी यहाँ सरकार बनाएगी। मैं एक मिनट आपका लूंगा। इसमें सबसे बड़ा जो कारण है उसके तीन चार मुख्य कारण हैं। अभी हम पिछले दो चार दिनों से मीडिया में देख रहे थे कि जो कांग्रेस के प्रत्याशी है और कांग्रेस का जो एक बड़ा नेतृत्व है, उन्होंने बयान दिया कि हम जो bjp का पर्ची और खर्ची का जो सिस्टम है उस सिस्टम को हम समाप्त करेंगे और हम पर्ची और खर्ची से नौकरी देंगे। पचास वोट दे दो, एक बच्चा लगा देंगे, सौ वोट दे दो, हम उससे बड़ी नौकरी दे देंगे। यही बात हरियाणा के आम नागरिक को चुभ रही है, क्योंकि जो सरकारी नौकरी लेने के लिए जो जनता और जो मतलब कहने का जो योग्य उम्मीदवार थे, जो मेरिट पे दिन रात मेहनत करते थे, उन लोगों को वंचित करके और ये लोग अपने कार्यकर्ताओं को और पैसे के बल पर नौकरी देना चाहती है। हरियाणा की जनता इन्हें कभी माफ नहीं करेगी। और दूसरा, जो ये हुड्डा के समर्थक जिन्होंने दलितों के ऊपर गलत बयानबाजी करी है बहन शैलजा जी के माध्यम से, ये इनको बहुत भारी पड़ेगी। आज हर एक दलित में बहुत बड़ा रोष है कि कैसे ये समर्थक, जिनकी अभी सरकार भी नहीं है और बिना सरकार होने के बावजूद कैसे ये दलितों का शोषण करते हैं। ये आने वाला समय पांच अक्टूबर को हरियाणा का दलित समाज एक होकर कांग्रेस को सबक सिखाने का काम करेगा।
आपको लगता है hansi विधानसभा है आप लोगों की, किस तरह का चुनावी माहौल hansi में नजर आ रहा है?
hansi में एक तरफा माहौल है भाई साहब। भयाना साहब बहुत ही अच्छे इंसान हैं और पहले भी काम किए हैं और अब भी काम किए हैं भयाना साहब ने। और एक खास बात यह है कि इनका स्वभाव बहुत ही बढ़िया है, चाहे छोटा बच्चा हो, चाहे बड़ा हो, चाहे बूढ़ा हो, चाहे रात के दस बज रहे हो, चाहे बारह बज रहे हो, कभी बिक जाओ इनसे बात करने के लिए।
उम्मीदवार की आप बात कर रहे हैं, पार्टी की बात कर रहे हैं, bjp, कांग्रेस, इनेलो, जेजेपी, इनमें इनकी तुलना कैसे करेंगे?
आप कांग्रेस का तो हाल पहले देख ही चुके हो।
हांसी का मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा है विकास का, जो भारतीय जनता पार्टी ने सबसे ज़्यादा विकास किया है। इसी कारण तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी सरकार बनेगी।
बाकी पार्टियों को लेकर क्या कहना चाहेंगे?
कांग्रेस पार्टी के बारे में कहूँगा और के बारे में क्या कहूँगा, ये राष्ट्र विरोधी पार्टी है और ये एक और जो एक जो समाज है उस एक समाज की पार्टी है, न कि हिंदू समाज की पार्टी है। ये जाती है जहर घोलती है।
हांसी में क्या लगता है, क्या चुनावी मुद्दे, क्या सोचकर आप अपना उम्मीदवार चुनेंगे?
भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने बहुत ही अच्छे काम किए हैं हरियाणा के अंदर और भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार हांसी से जीतेगा। हांसी से उम्मीदवार जीतने के बाद हरियाणा के अंदर bjp की सरकार बनेगी,
क्यों bjp की तरफ इतना आप लोगों का रुख है?
क्योंकि bjp की सरकार ने पिछली योजना में दस दस वर्षों के अंदर हर शहर के अंदर, हर गांव के अंदर समान काम, समान विकास किया है और बिना खर्ची पर्ची के सभी जरूरतमंद को, मतलब पढ़ाई लिखाई वाले बच्चों को रोजगार मिला है।
क्या आपको लगता है चुनाव किस तरह का रुख है इस बार हांसी का, क्या हांसी को लेकर जनता सोच रही है?
ऐसा है सर, दस साल से bjp की सरकार है, सेंटर में स्टेट में बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। हमारे हांसी शहर में भी इतने काम हुए हैं कोई सोच ही नहीं सकता। समान विकास हुआ है, ना कोई जात है ना पात है। और हमारे विनोद भयाना जी विधायक थे यहाँ से और आगे भी विधायक भगवान की दया से बनने जा रहे हैं। इन्होंने बहुत अच्छे कार्य किए हैं।
उम्मीदवार देखते हैं, पार्टी देखते हैं या क्या देखते हैं?
दोनों दोनों चीज़ें हैं जी। भारतीय जनता पार्टी की कार्यशैली से हम बहुत खुश हैं, प्रधानमंत्री की की कार्यशैली से बहुत खुश हैं। स्टेट में नायब सैनी हैं, इन्होंने भी बहुत अच्छे कार्य किए हैं। जैसा कि अभी सभी भाई बता ही रहे थे आपको, बिना खर्ची बिना पर्ची। हमारा गांव सैनीपुरा है, जन्म हमारा सैनीपुरे से। सैनीपुरा गांव में भी चालीस बच्चे लगे हैं जो गरीब से गरीब घर से। हमारे साथ लगते गांव ढाणी पहाड़ है, उसका एक बच्चा, इसका उसका पिता एक जुत्ती काट रहा है और उसका बच्चा ऐसा ही ऐसा ही लगा है। आपके सामने सबूत है, जितने भी बच्चे लगे हैं बिना खर्ची पर्ची के लगे हैं। भारतीय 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 जनता पार्टी से लोग बहुत खुश हैं।
तो हांसी के अलग-अलग इलाकों में हमने लोगों से बातचीत की, लोगों से जाना कि हलके की हकीकत क्या है। सबने अपनी अपनी राय दी, सबने अपनी अपनी बात दी, किसको ये क्यों चुनते हैं इस बारे में भी हमें बताया और बताया कि किस तरह से वो हांसी को लेकर सोचते हैं और कैसा उम्मीदवार वो चाहते हैं। ये तमाम बातें SuryaSamachar से साझा की। कैमरामैन प्रियदर्शन के साथ हांसी से SuryaSamachar के लिए विनय सिंह।
हिसार लोकसभा सीट की उकलाना हलके में हैं हम। उकलाना से कांग्रेस ने नरेश सेलवाल को चुनावी मैदान में उतारा है, तो वहीं bjp ने जननायक जनता पार्टी छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए अनूप धानक को अपना उम्मीदवार बनाया है। तो चलिए जानते हैं उकलाना के हलके के लोगों से कि क्या है हलके की हकीकत, किसको वो पसंद करते हैं और किसको नापसंद करते हैं। उकलाना मंडी में हम फिलहाल मौजूद हैं और उकलाना का यहाँ पे चूंकि आ, लोगों से हम राय ले रहे हैं तो इनसे पूछते हैं कि किस तरह का चुनाव को लेकर चर्चाएं। आप बताइए उकलाना को लेकर क्या लगता है, किस तरह की समस्याएं उकलाना में आप लोगों को देखनी पड़ती हैं?
उकलाना तो ये है जी, कांग्रेस और bjp की दोनों ही ठीक है पार्टी, दोनों ही। bjp का तो विकास किया हुआ है और कांग्रेस का पुराने विधायक है नरेश सेलवाल, उनकी भी अच्छी पैंट है। लेकिन फिलहाल तो भाजपा ने विकास किया है खर्ची और पर्ची का, उस वजह से है ठीक।
उकलाना हलके की हम चर्चा कर रहे हैं, चर्चा के लिए आ, लोगों से मिल रहे हैं और भी कई लोग हमारे साथ हैं, उनसे भी जानते हैं। आ, उकलाना हलके की हम बात कर रहे हैं तो क्या आपको लगता है चुनावी रंग यहाँ पे किस तरह का है?
चुनावी रंग उकलाना हल्का का बहुत अच्छा है और पूर्व राज्य मंत्री अनूप धानक जी को मतलब डोर टू डोर प्रोग्राम चल रहे हैं उनके और बहुत।
क्यों ऐसा लग रहा है कि आ, जो आ, जो bjp के उम्मीदवार हैं वो बेहतर हैं, बाकियों में क्या आपको अंतर लग रहा है?
देखो, bjp की नीतियाँ बहुत अच्छी हैं, काफ़ी जगह भी भारतीय जनता पार्टी ने काफ़ी अच्छे काम किए हैं और ग्राउंड लेवल पर उन्होंने क्या किया है, बिना खर्ची बिना पर्ची नौकरी दी है, मतलब हर एक जैसे आयुष्मान कार्ड हो गया और, और मतलब बहुत ही नीतियाँ बहुत अच्छी हैं उनकी, उसी वजह से लोग bjp से उनके कार्यशैली को प्रभावित होकर उन्हें वोट देने के मन बना चुके हैं।
बाकी पार्टियों के लिए क्या कहेंगे? कांग्रेस से इनेलो और भी उम्मीदवार हैं, उनके लिए क्या कहेंगे? क्या लगता है कौन बेहतर उम्मीदवार रहेगा सभी पार्टियों में?
सभी पार्टियों में तो भाई अनूप धानक जी रहेंगे। वैसे सब अपने अपनी मेहनत करने लग रहे हैं, जिसके कर्म में लिखा होगा उसको एमएलए मंत्री का पद मिलेगा। और जैसे हमारी bjp पार्टी है उसमें नायब सैनी जी ने बहुत बढ़िया काम की है, अब बहुत बढ़िया सिक्किम में लेके आए हैं। मन खट मन, मनोहर लाल जी ने बहुत नौ साढ़े नौ साल बहुत बढ़िया काम करे। नरेंद्र
क्या बढ़िया काम लगे जो आप कह रहे हैं कि नायब सैनी ने अच्छा काम किया?
सबसे बढ़िया तो मनोहर लाल जी ने जो खर्ची और पर्ची बंद की है। मेरा गांव बिश्नोई भुवनले गांव है बुढ़ा खेड़ा, उसमें हमारे गांव में सत्तर लड़के नौकरी लगे बगैर पैसे के। मेरे गांव में आज तक इतना विकास नहीं हुआ जितना साढ़े नौ साल में मनोहर लाल जी ने पैसे दिए हर हर वर्ग को। हर ऐसा नहीं भी कोई एक समुदाय को या एक वर्ग को दिया, हर समुदाय को पैसा दिया है, सबका साथ सबका विकास किया है माननीय मनोहर लाल जी ने।
अपने
सबसे पहले तो हम आपके चैनल से सबको राम राम। उकलाना इलाका में क्यों पूरा हरियाणा पूरा भारत में बिना खर्ची बिना पर्ची नौकरी और काम रोडों के है, जिस तरह रोड बनाना, नाले बनाना, पुल बनाना, और पुल बनना, रेलवे पुल बनना रहे, फोर लाइन बनने लग रहे हैं। गांव में देखो नाली नाले लाइट, बिना खर्ची बिना पर्ची नौकरी दी सरकार ने। और, और क्या गरीब आदमी के लिए ये बीपीएल राशन कार्ड बनवाया। पहले राशन कार्ड के लिए पैसे देने पड़ते, अब कुछ नहीं, ऑटोमेटिक बनते हैं।
पहले की बात कर रहे हैं, पहले कांग्रेस की सरकार थी, उससे पहले इनेलो की सरकार थी, इन सब का कार्यकाल कैसा लगा?
पहले तो कांग्रेस की कांग्रेस की सरकार थी ना, वो बाबू बेटे की थी या वाड्रा जी की थी, जो जम, किसानों का जमीन हड़पन का काम था उनका, ना कि किसान को उठाने का। दो दो रुपए के चेक देते थे मुआवजे के नाम पर। अब पैसा खूब आ रहा है किसान को भी, एमएसपी देने लग रहे हैं माननीय नायब सैनी जी चौबीस फसलों पर, पहले चार फसलों पर एमएसपी थी।
क्या लगता है कि इस बार उकलाना का जो ऊंट है किस करवट बैठेगा, किस तरह का चुनावी माहौल आपको लग रहा है?
तीसरी बार हरियाणा में फिर bjp सरकार बनने जा रही है। कमल खिलेगा, अनूप धानक जी बहुत भारी मतों से विजयी होंगे।
क्यों ऐसा क्यों, bjp ही क्यों? और भी सरकारें कांग्रेस इनेलो रह चुकी है हरियाणा में, उनके भी काम आपने देखे हैं।
लेकिन bjp के सरकार ने जो काम किए हैं बहुत अच्छे काम किए हैं। बिना खर्ची बिना पर्ची के सभी को नौकरी मिली है, सभी वर्ग को समान समझा गया है और पीले राशन कार्ड मिले हैं गरीबों को। और जो ये एच के आर एन के तहत भर्ती की है, ये भी बहुत अच्छा काम किया है इन्होंने। इसमें किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। जिनकी इनकम एक लाख अस्सी हज़ार से कम होगी उन सभी को अपने आप फैमिली आईडी के तहत नौकरी मिलेगी।
उकलाना में क्या काम हुए? आप तो आपने प्रदेश के काम गिनवा दिए, उकलाना में कोई काम हुए हैं क्या?
उकलाना में सबसे बड़ा काम तो ये पुल का है, जो कार्य अभी प्रगति पे है। आने वाले समय में ये तैयार हो जाएगा और सभी वाटर सप्लाई के अंदर नहर का पानी डलवा दिया गया है।
क्या उकलाना को लेकर आप कहना चाहेंगे, चुनाव है, किस तरह का माहौल लग रहा है?
ये माहौल तो जी साफ दिखने लग रहा है, bjp सरकार का माहौल, और bjp ने काम भी बहुत सारे कराए हैं। एक तो बहन बेटी ने लेके देख लो, कांग्रेस सरकार में कोई इज्जत नहीं है। बहन जी कुमारी शैलजा के लिए क्या क्या भद्दर टिप्पणियां की जा रही है, और जो बड़े नेता है कांग्रेस के कोई भी सवाल जवाब नहीं कर रहे हैं। आज तक उन बंदों की कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। अगर bjp सरकार में कोई ऐसी घटना होती है तो तुरंत कार्रवाई होती है।
क्या लगता है उकलाना में कुछ काम हुए हैं, प्रदेश में क्या काम हुए हैं?
उकलाना में बहुत सारे काम हुए जी, यहीं से देख लो ब्रिज बनने लग रहा है, काफी साल से रुका हुआ था जी। और भाई साहब ने अनूप ने बहुत सारे काम करवाए हैं।
प्रदेश में कुछ काम हुए हैं bjp सरकार में?
हाँ, प्रदेश में देखो जी, गांव के लिए देख लो, आज जो पंचायत मेंबर बनते उनके घर के सामने पंचायत मेंबर का बोर्ड लगाया गया। कांग्रेस सरकार में कभी भी ऐसा नहीं हुआ था।
उकलाना के आप वासी हैं, उकलाना के वोटर हैं, क्या लगता है कि उकलाना में माहौल चुनाव का क्या इस बार है?
ऐसे सबसे पहले तो आपके समाचार न्यूज़ चैनल SuryaSamachar को मेरा नमस्कार, आपके सभी दर्शकों को भी नमस्कार। तो uklana में आपको पता ही है जैसे कि पूरे हरियाणा में 2024 आम विधानसभा के चुनाव चल रहे हैं और यहाँ पर सीधी टक्कर भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के उम्मीदवारों के बीच है। तो <clears throat> Congress का उम्मीदवार है जो पीछे लगातार दो चुनाव हार चुके, पिछले चुनाव में उनकी जमान जब्त भी हुई थी जी। तो काफ़ी गुटबाजी भी है कांग्रेस में, एक धड़ा सैलजा गुट और रणदीप सुरजेवाला गुट है, तो एक हुड्डा गुट है। तो उस खिंचाव की वजह से भी कांग्रेस को भारी नुकसान हम देख रहे हैं, जो क्योंकि हम ग्रामीण इलाके से आते हैं, मेरा गांव यहाँ पास में दौलतपुर है। तो हमारी भारतीय जनता पार्टी के हम सदस्य भी हैं और भारतीय जनता पार्टी ने जो पिछले 10 साल में बिना खर्ची और पर्ची के काम किया है और जो योग्यता के आधार पर नौकरियां दी है, इसमें जो इसकी मेरिट में नंबर था उन्हीं को नौकरियां मिली है। और किसानों से संबंधित भी जो मौके के ताज़ा काम बता दें, मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने कम वर्षा हुई है हरियाणा में तो उसके लिए दो हज़ार रुपये प्रति एकड़ का बोनस भी दिया है। बुढ़ापा पेंशन है, जैसे पहले सरपंचों के थ्रू दी जाती थी तो झूठे सच्चे गुंठे लगा के आधों की पेंशन हड़प कर ली जाती थी, अब खाते में आती है और मैसेज आ जाता है बुजुर्गों के, तो अपनी तीन हज़ार रुपये बढ़िया ढंग से पेंशन ले रहे हैं। हुड्डा साहब का दस साल का कार्यकाल रहा, चार सौ रुपये से सात सौ रुपये, तीन सौ रुपये दस साल में बढ़ाई। भारतीय जनता पार्टी ने महंगाई के हिसाब से आदरणीय मनोहर लाल खट्टर के दस साल के कार्यकाल में ढाई सौ रुपये के हिसाब से तो दो हज़ार रुपये बढ़ाई, तो इस समय तीन हज़ार रुपये टकाटक मिल रहे हैं, यानी बढ़िया ढंग से, जो कि मैसेज आ जाता है खाते में और अपने बुजुर्ग को जरूरत के हिसाब से।
हल्के की बात करें,
ऐसा है कि अनूप धानक जी है ना, जो मंत्री जी हमारे राज्य मंत्री जी, पिछले प्लान में दो लगातार प्लान कांग्रेस को मात दे चुके हैं। एक तरफ से नरेश सेलवाल जी की बात करें हम, अनूप जी का तो उनके ऊपर हादसा ही टिका हुआ है, वैसी ही जीत है। एक तरफा अनूप धानक जी एक तरफा जीत रहे हैं और विकास कार्यों काम करें। जैसे कि हमारे गांव में खुद भेरी अकबरपुर गांव में डेढ़ सौ से ज़्यादा बच्चे नौकरी लग चुके हैं इस सरकार में, और वो कहाँ पे जाएंगे। और जो कोई भी जात से लगा लो, बच्चा बच्चा अनूप धानक के साथ है और bjp सरकार ही बनेगी।
क्या काम हुए हैं uklana में,
मेरा गांव भेरी अकबरपुर है और मैं वहाँ से हूँ। बच्चा बच्चा उनके नारे लगा रहा है, मैं देख रहा हूँ।
विकास के क्या काम हुए हैं?
विकास ढाई करोड़ रुपए, जैसे ही जल घर मान लो आप, मेरी गली में खुद मान लो नरेश सेलवाल की सरकार थी, पानी के लिए हम तरसते थे, मैं खुद दो दो बाल्टी लाकर गड़े भरा करता था। अब जैसे कि पानी की ऐसी हर घर घर जल जल, कहीं जाने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। पानी की व्यवस्था लगा लो आप, गली पक्की का निर्माण लगा लो आप, बहुत ज़्यादा हमारे हरिजन चौपाल है वो देख लो आप। अब हमें टेंट लगाने की जरूरत नहीं है वहाँ पे, उसके साथ ही धर्मशाला के में कर लेते हैं प्रोग्राम। गरीब बहुत ही टेंट लगाने की जरूरत नहीं है, उसके अंदर ही सारा प्रोग्राम हो जाता है। बहुत सारे विकास है, बहुत मंदिर का नाम रोशन कर दिया, मंदिर के आगे पूरा जगमगा दिया, जगमग काम कर रखा है। चौबीस घंटे लाइट है, एक मिनट भी नहीं लाइट नहीं जाती।
तो uklana के लोगों से हमने चर्चाएं की, यहाँ पे उनसे बातचीत की, अलग-अलग इलाकों में गए, उनसे जाना कि क्या उनके इलाके का सूरत हाल है और किस तरह के उम्मीदवार को इस बार वो चुनना चाहते हैं। और सबने कहा कि मतदान के दिन वो अपना जो मत है उसका इस्तेमाल करेंगे और सही उम्मीदवार को मैदान में लाएंगे। नलवा हलके की लगातार हम हकीकत जान रहे हैं और इसीलिए हम, आ, कई दुकानों पे जा रहे हैं, वहाँ पे लोगों से जान रहे हैं कि क्या, आ, हलके की हकीकत है। आ, ये बताइए कि आप लोग नलवा में रहते हैं, क्या चुनावी माहौल फिलहाल लग रहा है?
चुनाव माहौल बढ़िया है, अच्छा चुनाव माहौल हमारे यहाँ, दोनों तरफ पार्टी फिलहाल तो बराबर है, टक्कर है
कोई लग रहा है मजबूत, कोई हल्का?
नहीं, कोई मजबूत नहीं, दोनों बराबर है।
नलवा की बात करें, क्या समस्याएं यहाँ पे दिखती हैं, क्या आपको लगता है काम की जरूरत है?
काम की तो सभी जरूरत है, लेकिन न तो कांग्रेस पार्टी काम करवा सकती है नलवा में, न ही bjp. हमारे यहाँ जो जिंदल परिवार है सभी काम उन्हीं का ही है।
एक चाय की दुकान भी है यहाँ पर, कई लोग चूंकि मौजूद हैं, इनसे भी एक एक करके जानते हैं कि आ, किस तरह का नलवा का माहौल इनको लगता है और किस तरह से आ, यहाँ पे आ, आ, इनको लगता है कि कौन सी पार्टी को क्या दम है। क्या आपको लगता है किस तरह का चुनावी समीकरण नलवा में बन रहा है?
बढ़िया, सारे ही बराबर है। हाँ, टक्कर है फिलहाल तो।
क्या लगता है कुछ काम हुए हैं नलवा में?
काम कुम तो देखो सरकार में इसे होया करे सबके, आम जनता के काम थोड़ी होया करे, वो आपने पता होगा। काम तो जिसके होने होने उसके हो। आम
क्या काम आपको लगता है होने चाहिए थे?
काम तो जैसे पहले ये जिंदल परिवार ने सब कुछ करा ही रखा था, लेकिन थोड़े घने काम थे जो बचे हुए थे। जैसे हमारे किसान भाई हैं वो टाइल के लिए जो दस किले आगे के लिए पिछले आठ साल से चक्कर काट रहे हैं, लेकिन उसकी कोई सुनवाई नहीं थी।
तो यहाँ पे चाय की दुकान पे हमने कुछ लोगों से जाना कि क्या, आ, चुनाव का समीकरण है, किस तरह से यहाँ पे उनकी राय है। नलवा हलके में आगे चलते हैं और भी लोगों से जानते हैं कि क्या, आ, उनके उम्मीदवार के लिए वो सोचते हैं, नलवा की समस्याएं और नलवा का संविधान क्या हो सकता है। ये तमाम बातें हम नलवा के हलके में जाकर और लोगों से जानते हैं। हिसार लोकसभा के नलवा हलके में हैं हम, यहाँ पे हलके की हकीकत जानेंगे। भारतीय जनता पार्टी ने रणबीर गंगवा का यहाँ से टिकट बदला है, रणधीर पनिहार को यहाँ पे टिकट दिया गया है, तो वहीं कांग्रेस ने अनिल मान को यहाँ से टिकट दिया है। जानेंगे नलवा हलके के लोगों से कि क्या है हलके की हकीकत और किस तरह के उम्मीदवार को वो पसंद करते हैं। आपको लगता है नलवा में, आ, कौन सी पार्टियों की टक्कर है, किस तरह का उम्मीदवार आप पसंद करते हैं?
पढ़े लिखे उम्मीदवार होना चाहिए जो हमारे इलाके के जो समस्या है उनको सुलझाए, उनको जाने, उसको पता होना चाहिए जी। पहले जो विधायक थे दस साल तक रहे, जो पहले इनेलो से थे और बाद में bjp सरकार से बने, कोई काम नहीं हुआ यहाँ पे। उनको बार बार अवगत कराया गया भाई हमारी हिसार से नलवा तक खानक तक जो सड़क टूटी हुई है, बहुत से मरीज दम तोड़ चुके हैं सिर्फ इस सड़क के कारण।
चुनाव में क्या माहौल नलवा हलके का?
नव-, नलवा हल्का तो भाई
यो लिकड़ेगा पनियार।
हम्म।
हम तो मोदी के लिए था।
क्यों ऐसा क्यों?
ऐसे क्यों हमारे पार्टी वाह ये कांग्रेस देश ने खत्म करवाओ है।
हम्म।
कांग्रेस में मेरे मुसलमान ला रखे रोड लानदारी और हिंदुओं ने मरवानदारी कांग्रेस देख के करांगे हम तो इससे के करांगे।
विकास के कुछ काम हुए हैं आपके नलवा में?
न हमारा हल्के में कोई की नहीं कौन करा कौन सी सरकार ने हमारा काम करे जिंदल जो भी हलारा काम का जिंदल का लाग रहा है।
नलवा हल्के में क्या लग रहा है, किसका जोर ज्यादा है?
भाई जोर सो सारे का ही है, सबका बराबर जोर है। और bjp के आदमी हैं, समझ लिया, bjp के आदमी हैं, bjp ने पर्ची देंगे, चाहे हो तो जीतो।
हम्म। क्या ऐसा वजह है bjp का साथ देने की?
हैं? मोदी का साथ, सबका साथ, सबका विकास।
कांग्रेस और इनेलो भी हरियाणा में सरकार चला चुकी है, जेजेपी भी अलायंस में रही है, इनका कामकाज कैसा लगा?
इनका कामकाज पाँच साल ही देखने लगे रहे सभी की बालक लागे हैं सभी। bjp की सरकार में बालक लागे हैं, हर गांव में तो पाँच सात बालक लाग जाए ना तो न्यू समझ लो काम हो गया। घर गेल किसी का बालक लागे को नहीं, गांव से दस पंद्रह बालक निकल जाओ, काम हो गया।
नलवा हल्के से हैं आप, क्या लगता है चुनाव का क्या माहौल है, हल्के की हकीकत क्या है?
नलवा हल्का में तो जी अनिल मान की मतलब ओके रिपोर्ट है सत्तर पिचहत्तर परसेंट अनिल मान।
क्यों ऐसा कोई खास कारण?
खास कारण निरंतर आना गांव में संभाल रखना टाइम टाइम पर जब जरूरत पड़े ना भी पड़े कुछ भी मतलब छोटा तो प्रोग्राम तो बड़ा में दिखा हाजिर हो।
नलवा हल्के की लगातार हम हकीकत जान रहे हैं। एक चौपाल में मौजूद हैं, यहाँ पे बहुत से लोग हैं, इनसे जानते हैं चुनावी सरगर्मियां नल की क्या है, क्या नलवे का माहौल, क्या लगता है कि चुनावी सरगर्मियां क्या है, नल, नलवा में क्या माहौल है, कौन सी पार्टी आपको लग रहा है मजबूत है?
bjp, bjp
क्यों ऐसा क्या काम करे हैं bjp?
वो सारा सौदा दे bjp, खाने अनाज दे और दे सब क्यों
काम कैसा लग रहा है जो आपके विधायक थे उनका काम क्या काम हुए हैं यहाँ पे?
बढ़िया, एकदम बढ़िया है काम bjp का।
बता दो आप भी, क्या लगता है कि क्यों ऐसा क्या काम किया?
bjp, bjp बहुत बढ़िया काम करा के देश विदेश में अपने गांव में वो लेडीजा के लिए सुरक्षा सबके मिले गरीब के लिए बहुत बढ़िया काम, सबसे बढ़िया काम।
लग रहा है कि कुछ बदलाव आया है?
बदलाव तो कोई आ रहा है बाबा और पार्टी है तो कुछ नहीं है, bjp पे बहुत बढ़िया काम कर रही है।
कौन सी पार्टी का यहाँ माहौल ज्यादा नलवा में लग रहा है?
bjp का है, खर्ची पर्ची में नौकरी लगने लग रहे हैं, बिना खर्ची पर्ची में नौकरी लगने लग रहे हैं। अच्छा राशन है और है, अनेक योजना लागू कर रखी है, सबने वो सामान मिले है। और दिक्कत क्या है, बढ़िया माहौल है ना, लड़ाई झगड़ा कम है, शांति है।
कांग्रेस का भी सरकार रही है हरियाणा में, इनेलो की भी रही है।
कांग्रेस की सरकार जो है ना, कौन भ्रष्ट सरकार है, चोर है, दूसरा जो है ना रिश्वतखोर है, रिश्वतखोर भी है। पाँच लाख दो खर्ची पर्ची मांगे, जगह नौकरी लागे, ये बिना खर्ची पर लग रहा है, पढ़ाई के तौर पर लागे तो बढ़िया सरकार ये हुई।
आपको लगता है कांग्रेस bjp की तुलना की जाए कौन बेहतर, इनेलो भी रही हरियाणा में?
भैया मैं तो अनपढ़ हूँ, मेरा को नहीं बतागा।
कौन सी पार्टी रही बढ़िया?
bjp, bjp क्योंकि सारा काम करा हमारा, पेंशन हमारी बांध दी, पाँच सिलेंडर हमारा सात सौ रुपया कर दिया, सारा काम कर दिया उन्हें।
पैसे हमारे खत्म आना रहे और क्या देगा वो।
बिना खर्ची पर्ची की जो बात हो रही है कि नौकरियां लगी है, लगता है ऐसी नौकरियां लगी हैं, ऑनलाइन सुविधाएं शुरू की है?
खूब लगे, खूब लगे, खूब लगे।
बताइए आपको क्या लगता है जो बिना खर्ची पर्ची के काम की बात सरकार कर रही है, नौकरियां आपको लगता है लगी हैं?
सौ लाख मारे तो खूब ठाठ हो रहे हैं।
लगी है बिना खर्ची पर्ची की नौकरी?
हाँ खूब, हाँ लगे नौकरी बढ़िया लग रही है, काम बढ़िया है बहुत घना। जो मोदी करा जो कुछ की करेगा वो ये करेगा, और कौन के करेगा। जो पानी भी ले आओगा हरियाणा में, पानी आवाज मारे टोटा नहीं कोई रहेगा, हम सौ का रुपये हो जाएंगे।
और क्या काम, कांग्रेस का काम कैसा लगा?
हमने काम कुम की मतलब कोई ना, हमने पानी चाहिए बस, पानी आ जा ठाठ हो जाएंगे।
bjp ला सकती है पानी?
हाँ bjp ले आओगी, और कोई कौन ले आवा।
पानी की समस्या को लेकर क्या कहेंगे, अ, नलवा में, क्या कैसे पानी आएगा?
पानी तो अगला ले आओगा, मोदी जी दे आओगा। और के पानी का है वो हमारे तो, और बिजली तो खूब है, पानी पानी का वो है।
और भी लोग हैं, इनसे भी जानते हैं कि क्या आखिरकार नलवे को लेकर वो सोचते हैं। आप लोग नलवे की किस तरह की सोचते हैं, किस तरह का उम्मीदवार होना चाहिए, कौन विकास करेगा नलवे का?
बढ़िया उम्मीदवार होना चाहिए, विकास करना चाहिए गांव का। अरब तक करते आ रही bjp सरकार और आगे भी करेगी। हमारे गांव में अच्छे बच्चे लगे हुए हैं बहुत ज़्यादा पढ़ाई के तौर पर बगैर रिश्वत। और कांग्रेस में रिश्वत चलती थी, धोखाधड़ी वाली सरकार है कांग्रेस। bjp बढ़िया सरकार है, bjp को चाहते हैं।
क्या आपको लगता है चुनाव किस तरह का है नलवे का, कौन किसका पलड़ा किस पे भारी है?
बस नलवा में तो bjp है बस, और कुछ नहीं है।
कोई खास कारण इसका जो आप कह रहे हैं?
हमारे दादे परदादे वो ओम ओपी जिंदल, उसके हम तो नहीं गेले चला सारा सौदा। हाँ हमारा सौदा सादा वो सारा वटते हमें कोई सरकार की जरूरत नहीं है, हमारे जिंदल परिवार से वो सहयोग है।
मतलब जिंदल आप बताइए क्या आपको लगता है, इनेलो, bjp, कांग्रेस, कौन मजबूत है नलवा में?
नलवा में तो bjp है जी, और bjp रहेगी जी। और हमने कैंडिडेट से कोई मतलब को नहीं, क्यों हमारे गांव का काम है वो हमारा ओपी जिंदल है, वो अपना आप करवाता है सारा काम। तो सरकार की तो और किसी की आवा या कैंडिडेट कैसा भी हो कैसा ना हो, हमने उनसे मतलब ही नहीं है जी।
bjp के उसमें काम हुए हैं?
हाँ bjp में काम हुए हैं, लेकिन हाँ लगे हमारे बिना रिश्वत बिना लगे हैं।
तो, आ, नलवा हलके में हमने अलग-अलग गांव, चौपाल, गलियों में, मार्केट में जाकर लोगों की राय ली। नलवा हलके में भी लोगों ने, आ, SuryaSamachar के सामने हलके की हकीकत रखी, बताया कौन सा उम्मीदवार किस पर भारी है, किस उम्मीदवार को क्यों पसंद करते हैं, क्या इसकी वजह है। इस खास कार्यक्रम में हमने आपको uklana, hansi और नलवा हलके की हकीकत दिखाई और बताया कि किस तरह से लोग अपने वोट को देने के लिए बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। कैमरामैन प्रियदर्शन के साथ नलवे से SuryaSamachar के लिए विनय सिंह।